Hey guys, welcome to my new recipe video. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे से होंगे फ्रेंड। और आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ मिक्स पिकल की बढ़िया सी रेसिपी, जो कि बहुत ही जल्दी बन जाने वाला Achar है और आपका साल भर तक ख़राब नहीं होगा, ये मेरी गारंटी है। और बहुत ही बढ़िया लगता है Achar खाने में, दाल सब्जी के साथ में, किस जिस किसी के साथ में भी आप खाना चाहते हैं खा सकते हैं और बहुत ही अच्छा लगता है, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। जिस मेथड से मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ उस मेथड से अगर आप इस पिकल को रखते हैं ना तो यकीन मानिए आपका Achar बिल्कुल भी साल भर तक ख़राब नहीं होगा, ऐसे ही क्रंची बना रहेगा। तो चलिए Achar बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने मूली ले ली है, तो मूली को कुछ इस तरीके से बड़े-बड़े टुकड़ों में मैंने कट कर लिया है और मूली को अच्छी तरीके से वो वॉश करके और अच्छी तरीके से इसको पील कर लिया था। इसके बाद में इसको इतने बड़े टुकड़ों में मैंने कट कर लिया है। ऐसे ही मैंने गाजर को अच्छी तरीके से छील करके कट कर लिया है। तो दोनों जो भी गो, गाजर, गोभी और मूली है, तो मैं मटर, तो मैं इन चारों का पिकल बना रही हूँ। तो यहाँ पे थोड़ी सी मैंने गोभी ले ली है, तो गोभी को भी अच्छी तरीके से वॉश करके कट कर लिया है। अब इन चीज़ों को हमें बॉईल करना है, इन तीनों चीज़ों को। और मटर की मात्रा मैं थोड़ा सा कम रख रही हूँ क्योंकि थोड़ा मटर कम ही पिकल में खाते हैं सब लोग और ये चीज़ें ज़्यादा खपती हैं, तो मैंने इनकी क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा ली है। आप चाहें तो ज़्यादा ले सकते हैं, तीनों चीज़ों चारों चीज़ों को आप इक्वल ले सकते हैं। मैंने गाजर और मूली को थोड़ा ज़्यादा लिया है, गोभी और मटर को थोड़ा कम लिया है। तो यहाँ पे देखिए गोभी बॉईल करने के लिए मैंने रख दी है, तो पानी डाला है। पानी में मैंने थोड़ा हल्दी पाउडर मिला दिया था और इसमें मैंने सॉल्ट मिला दिया है, जिससे कि हमारे जो गोभी है ना थोड़ा सॉल्टी सा हो जाए। और इसमें हल्दी पाउडर डालने का एक ही मकसद था कि गोभी का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए और जितने भी इसमें कीड़े वगैरह और जो भी डस्ट रहती है वो सब आ, मतलब चली जाए। और यहाँ पे मैंने देखिए गोभी बॉईल हो गई थी तो मूली भी बॉईल कर लेती हूँ। और एक चीज़ का ध्यान रखना है कि हमें इन चीज़ों को ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है, मतलब ज़्यादा नहीं पकाना है कि बिल्कुल एकदम गला दें आप। बस जैसे ही फर्स्ट बॉईल आता है बस हमें निकाल लेनी है इन सब चीज़ों को और इनको अच्छी तरीके से इनका मॉइस्चर ख़त्म करने तक हमको इसको छन्नी में डालकर रखना है। तो गोभी भी मेरी बॉईल हो गई है और गाजर भी आ, मूली भी बॉईल हो गई है, गाजर भी मैंने बॉईल कर ली थी। और यहाँ पे देखिए मैंने सब चीज़ों को ऐसे कपड़ा बिछा के धूप में डाल दिया है। तो ये इनका मॉइस्चर दो से ढाई घंटे में ख़त्म हो जाएगा। अगर तेज़ धूप है ना तो एक से दो घंटे काफ़ी होते हैं, अगर कम धूप है तो आप मतलब कि इसको तीन से चार घंटे डाल कर रख सकते हैं और जिससे कि इसका मॉइस्चर ख़त्म हो जाए, क्योंकि Achar में अगर मॉइस्चर ज़रा सा भी रह जाएगा ना तो फिर Achar ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो कोशिश करें कि जब भी आप Achar बनाएं तो इन सारी चीज़ों का ना मॉइस्चर ख़त्म हो जाए तब तक आप इसको धूप में डाल कर रखें। तो देखिए मैंने धूप में डाला था इसको दो से ढाई घंटे, क्योंकि धूप बहुत ज़्यादा तेज़ थी। तो यहाँ पर मेरी देखिए गोभी, गाजर और मूली वगैरह देखिए कितने अच्छी तरीके से इनका मॉइस्चर ख़त्म हो गया। आप मूली को देख सकते हैं बिल्कुल सूखी सूखी सी हो गई हैं। और ऐसा नहीं है कि हमने ज़्यादा इसको आ, मतलब धूप में डाल करके सुखा लिया है, आप देख ही सकते हैं अभी ये सॉफ्ट सी हैं। और ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं है, क्रंचनेस है इनमें अभी वेजिटेबल में, क्योंकि मैंने ज़्यादा ओवर कुक नहीं किया है, मैंने थोड़ा थोड़ा बॉईल किया था, बस फर्स्ट बॉईल में ही मैंने सारी वेजीज़ को निकाल लिया था। यहाँ पे थोड़े से मटर को भी मैंने बॉईल किया था, इसको भी मैंने धूप में डाल करके अच्छी तरीके से सुखा लिया है। तो ये सारी चीज़ें सूख करके रेडी हैं पिकल बनाने के लिए। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं पिकल। तो यहाँ पे ले लिया है मैंने बड़ा बर्तन। तो आप इस तरीके से कोई बड़ा बर्तन हो या आपके पास में प्लास्टिक का टब हो या तो लकड़ी का जो टब टाइप आता है वो हो, आप को कुछ भी बर्तन ले सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने उसमें मूली डाल दी है और गाजर डाल दिया है इस तरीके से। और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से हमें मिक्स करना है और इसी में मैंने गोभी और मटर दोनों चीज़ों को डाल दिया है। तो मैं गाजर, गोभी, मटर और muli Ka Achar बना रही हूँ, जो कि बहुत बढ़िया लगता है। आप सेपरेट भी बना सकते हैं, अलग-अलग, जैसे गोभी का अलग बना लिया, मूली का अलग बना लिया, गाजर का अलग बना लिया। तो मैं वैसे भी बनाती हूँ, लेकिन अभी मिक्स पिकल बना रही हूँ तो सोचा आपके साथ रेसिपी शेयर कर दूँ। I hope आपको अच्छा लगेगा। और यहाँ पे देखिए मैंने ली है पिसी हुई सौंफ, तो मैंने आधी कटोरी भर कर के सौंफ ली है पिसी हुई, जो कि मैंने आ, पीस लिया था मिक्सी जार में, और इसको भूना नहीं है, ऐसे ही पीस लिया था। और यहाँ पे ये मेथी दाना है जो कि मैंने भून लिया था। तो मेथी दाना को जब भी यूज करना है तो भून करके अच्छी तरीके से बारीक पीस लेना है, इसको पाउडर फॉर्म में कर लेना है। और यहाँ पे देखिए मैं उसी कटोरी से मेजर करके एक कटोरी भर करके सरसों डाल रही हूँ। आप चाहें तो राई, सरसों या जो भी आपके पास में अवेलेबल हो आप वो डाल सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए सरसों डाल दिया है। उसी कटोरी से भर करके मैं सॉल्ट डाल रही हूँ। सॉल्ट आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, जितना आपका पिकल की रिक्वायरमेंट हो उस हिसाब से आप इसमें सॉल्ट ऐड कर सकते हैं। और सॉल्ट का ही सारा खेल होता है, सॉल्ट अच्छे से डलेगा तो पिकल अच्छा लगता है खाने में, क्योंकि कम भी नहीं अच्छा लगता, ज़्यादा भी नहीं अच्छा लगता है सॉल्ट। और यहाँ पे देखिए मैंने उसी कटोरी से मतलब दो से तीन चम्मच भर करके मैंने इसमें हल्दी पाउडर डाला है। और ये बिल्कुल आ, मतलब वैसे भुनी हुई हल्दी नहीं है, सिंपल हल्दी है जैसे हम मसाले में यूज करते हैं। यहाँ पे मैंने डाला है, अब उसी कटोरी को भर करके मैंने इसमें रेड चिली पाउडर डाला हुआ है। तो जो भी हमारे मसाले थे वो मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। अब इन सारे मसालों को अच्छी तरीके से हमें मिलाना है। और एक चीज़ का आप लोग विशेष ध्यान रखिएगा कि जब भी कोई पिकल बनाते हैं तो उसको हैंड से मिलाने के बजाय आप कोई बड़ा सा स्पून ले लें, उसके उससे भी आप मिलाएंगे ना तो बहुत अच्छे से आपका पिकल मिल जाएगा और ख़राब होने के चांसेस थोड़ा सा कम रहते हैं। क्योंकि कभी-कभी हमारे हाथ में कभी नमी रह जाती है ना, पानी की थोड़ा सा भी बूंद रह जाएगी ना तो हमारा पिकल बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा। और इसके बाद मैं डालूँगी मैं यहाँ पे विनेगर। तो ये सिरका है, देसी भाषा में इसको सिरका बोला जाता है। तो ये घर का बना हुआ सिरका है जो कि मार्केट में भी मिलता है, वाइट कलर का विनेगर मिलता है और ये देसी है तो ये थोड़ा सा ब्लैक ब्लैक सा है, लेकिन टेस्ट में दोनों के कोई अंतर नहीं रहता है। बस बात यही रहती है कि ये जो घर का बना रहता है इसमें खुशबू बहुत अच्छी आती है और टैंगी फ्लेवर आता है अच्छा सा, और इसका स्वाद अलग रहता है और जो मार्केट वाला आता है उसका स्वाद अलग रहता है। तो मेरे पास में घर का बना हुआ सिरका था तो मैंने उसको डाल दिया है विनेगर को, और आपके पास में अगर नहीं है तो आप मार्केट का भी यूज कर सकते हैं, आपका अचार उससे भी नहीं ख़राब होगा। यहाँ पे मैंने मस्टर्ड ऑयल को गर्म कर लिया है, उसमें मैंने थोड़ा सा हींग डाला है और इसमें मैंने रेड चिली कश्मीरी पाउडर डाला हुआ है, जिससे कि हमारे जो पिकल बनाया है हमने उसमें अच्छा सा कलर भी आ जाए, क्योंकि कलर तो बहुत मायने रखता है पिकल में। जब तक कलर अच्छा नहीं आएगा तो खाने में और देखने में पिकल अच्छा नहीं लगता, और अगर देखने में पिकल अच्छा है तो हम अपने मुंह से खाने के बजाय आँखों से पहले चीज़ों को देखते हैं, तो आँखों से खाना हो जाता है। कहावत होती है ना कि जो देखने में चीज़ अच्छी होती है वो खाने में वैसे भी अच्छी होती है। तो हमें दिखाना भी अच्छा है और हमें खाने के लिए भी अच्छा टेस्ट चाहिए। तो देखिए कुछ इस तरीके से हमारा पिकल बन करके रेडी हो गया है। बहुत जल्दी बन जाता है और ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, और ये पिकल आप साल भर तक रख सकते हैं और बहुत क्रंची बनता है। ऐसा नहीं है कि बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा, बस आपको बॉईल करते समय थोड़ा ध्यान रखना है, ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है इसको। ज़्यादा ओवर कुक बॉईल कर देंगे ना तो फिर वो क्रंचनेस चली जाती है पिकल की। तो यहाँ सो फ्रेंड, आज मैंने आपके साथ में गाजर, गोभी, मूली और मटर का बढ़िया सा अचार आपके साथ शेयर किया है। आशा करती हूँ आप सबको मेरा अचार अच्छा लगा होगा। अगर अचार की रेसिपी अच्छी लगी हो मिक्स वाले अचार की, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर कीजिएगा। और एक बार इस मेथड से ज़रूर बनाइएगा अचार। मिलती हूँ ऐसे ही इंटरेस्टिंग रेसिपी वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।